गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे हिन्दी व्याकरण में पाठ दस अविकारी शब्द। तो अविकारी शब्द किसे कहते हैं? जिन शब्दों में लिंग, वचन और काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं और अव्यय भी कहते हैं। तो अविकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, उसे क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण। जैसे रजनी बाहर जा रही है, कछुआ धीरे धीरे चलता है, थोड़ा खा लो, वह दिन भर पढ़ता है। क्रिया विशेषण के भेद क्या हैं? चार भेद हैं, कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक और परिमाणवाचक। कालवाचक किसे कहते हैं? जो शब्द क्रिया के समय के बारे में बताते हैं, उन्हें हम कालवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे आज, कल, परसों, सदा, अभी, प्रतिदिन, निरंतर, फिर कभी, तो ये सब क्या है? कालवाचक हैं। रीतिवाचक, जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति का या ढंग का पता चलता है, उसे रीतिवाचक कहते हैं। जैसे अचानक, सहसा, अवश्य, ठीक, सच, ज़रूर, कभी नहीं। तो ये क्या है? रीतिवाचक। अगला है स्थानवाचक। जो शब्द क्रिया अथवा होने वाले कार्य के स्थान के बारे में सूचित करते हैं, उन्हें हम स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे बाहर, भीतर, इधर, उधर, यहाँ, वहाँ, पास, नीचे। तो ये सब क्या है? स्थानवाचक विशेषण है। अगला है परिमाणवाचक। जिन शब्दों से क्रिया के परिमाण या मात्रा का पता चलता है, उसे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे कम, अधिक, केवल, तो ये सब कैसे शब्द हैं? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब है संबंध बोधक। अलमारी के अंदर पुस्तकें हैं, गर्मी के मारे बुरा हाल है, घर के सामने कार खड़ी है, टोकरी के नीचे बिल्ली बैठी है। तो इन वाक्यों में के अंदर, के मारे, के सामने, के नीचे क्रमशः अलमारी, गर्मी तथा टोकरी का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जोड़ रहे हैं। इसीलिए ये शब्द संज्ञा अर्थात जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बताएँ, उसे संबंध बोधक कहते हैं। अब है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक किसे कहते हैं? जैसे इन वाक्यों से समझेंगे, सपना और जूली उद्यान में खेल रही है, आप चाय लेंगे या कॉफी, सुमन परीक्षा देती लेकिन वह बीमार थी, वर्षा होगी तो फ़सल लहलहाएगी। तो इन वाक्यों में और या लेकिन तो दो शब्दों अथवा वाक्यों को जोड़ रहे हैं। जो शब्द किसी अन्य दो शब्दों, उपवाक्यों या वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं, उसे समुच्चय बोधक कहते हैं। ये समुच्चय बोधक योजक भी कहलाते हैं। अब है विस्मयादि बोधक। जैसे अरे आप आ गए, वाह तुमसे ऐसी ही आशा थी। फिर बाप रे इतना बड़ा सांप, आहा खीर स्वादिष्ट है, हाय रामू की तो दुनिया ही लुट गई। तो इन वाक्यों में अरे, वाह, बाप रे, आहा, हाय क्रमशः आश्चर्य, प्रसन्नता, भय और दुख आदि भाव को प्रकट कर रहे हैं। इसलिए इसे क्या कहते हैं? विस्मयादि बोधक कहा जाता है।
तो अब हम देखेंगे कि किस प्रकार के विस्मयादिबोधक शब्दों से किस प्रकार के भाव उत्पन्न होते हैं। जैसे वाह, शाबाश, आह, ये सब क्या व्यक्त करते हैं? हर्ष या खुशी। अरे, क्या, बाप रे, ओहो, ये सब विस्मय या आश्चर्य को व्यक्त करते हैं। फिर हाय, उफ, आह, ओह, शोक या दुख को। छी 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 छी, धत, ओफ, ये सब घृणा को। ओ, अरे, रे, अरी, अजी, संबोधन को और चुप, अरे, क्रोध अथवा गुस्सा को। तो आज हमने अविकारी शब्द पढ़ लिया है। आज आपको इस चैप्टर को टू टाइम रीड करना है और इसके जो एक्सरसाइज प्रश्नोत्तर है वो आपको सेल्फ फिल करना है और फिल करने के बाद ग्रुप में सेंड कर देना है।